तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, बहुत सारे बच्चों को इसमें डाउट आता है, तो कोई ना, इसको हम क्लियर कर देते हैं कि which of the following combination should select the better for the tuning. What is the meaning of the tuning. बहुत सारे बच्चों को ट्यूनिंग का मतलब ही नहीं पता होता है, तो मैं यहाँ ट्यूनिंग का डेफिनेशन लिख दिया हूँ। ट्यूनिंग मतलब होता है कि function of a tuning circuit is to select the desire signal out of the many. बहुत सारे अवेलेबल सिग्नल हैं, बहुत सारी अवेलेबल फ्रीक्वेंसी हैं, लेकिन हमें कुछ खास फ्रीक्वेंसी ही, एक खास फ्रीक्वेंसी सेलेक्ट करना है, ट्यून करना है, तो बाकी को रिजेक्ट करना, तो उसको हम ट्यूनिंग बोलते हैं। ट्यूनिंग जो होती है आप सीरीज L C R सर्किट का फॉर कम्युनिकेशन पर्पज के लिए, उसकी ट्यूनिंग अच्छी होगी अगर क्वालिटी फैक्टर हाई होगा, क्यू फैक्टर हाई होगा, ठीक ना। आप पढ़े होगे क्यू फैक्टर हाई होगा, तो क्यू फैक्टर का क्या डेफिनेशन है, क्यू फैक्टर का जो फार्मूला है वो आप पढ़े होगे वन अपन आर और यहाँ से एल सी अंडर रूट, ठीक ना, ये वाला फार्मूला होता है, रट लो इसको, याद कर लो बच्चों। तो quality factor Q is equal to one upon R L by C. अगर क्वालिटी फैक्टर मैक्सिमम मुझे रखना है यहाँ पे, ठीक है, गिवन सेट में, तो आर को मुझे यहाँ पे मिनिमम रखना पड़ेगा, सी को बहुत सारे सेट में मिनिमम रखना पड़ेगा और एल को मुझे मैक्सिमम रखना पड़ेगा। ये वाली चॉइस जो है हमारे लिए गुड क्वालिटी फैक्टर को मैक्सिमाइज कर सकती है। अब देखो इसमें से मैच करो कि कौन सा इसमें से सही होता है। तो यहाँ से चार वैल्यू है आर का, there are four values of the R. इसमें से आर को मिनिमम रखो, तो आर मिनिमम तो इसमें है, सी वाले में है, इसमें आर मिनिमम है। अब इन सभी में से एल मैक्सिमम किसके पास है, एल मैक्सिमम है सी के पास। इन सभी में से सी, आ, सी मिनिमम है किसके पास, सी मिनिमम है आ, यहाँ से थर्ड के पास। तो कुल मिला के अपना सी ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you.